नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, इलाहाबाद में पीएम मोदी के कार्यक्रम में आई हेमा मालिनी के साथ वो बदतमीजी हुई कि बेचारी हेमा जी रोने लगी। हेमा मालिनी के साथ उन्हीं की पार्टी के कार्यकर्ता ने धक्का मुक्की की, वो भीड़ में फंस गई और जब मायूस हो गई तो आंखों से आंसुओं को बचाने से रोक नहीं सकी। अब बीजेपी के MLC का एक वीडियो देखिए जो हेमा मालिनी से मिलने के लिए पुलिस से भिड़ गया। पूरी खबर आपको वीडियो के बाद बताएंगे।
नहीं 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 अरे भैया MLC है भैया। बहुत गलत बोल रहे हैं। बहुत गलत बोल रहे हैं। बिल्कुल सही बात है। अरे हीरोइनें तो है, क्या है यार? सांसद हमारी क्या दिक्कत है? क्या है? क्या क्या
बिल्कुल सही बात है। बहुत सही, बहुत सही साहब।
दरअसल इलाहाबाद या प्रयागराज कह लीजिए, वहां पीएम मोदी के मंगल को हुए कार्यक्रम में बीजेपी के MLC सुरेंद्र चौधरी ने आज जमकर हंगामा किया। MLC सुरेंद्र चौधरी मथुरा की सांसद और एक्ट्रेस हेमा मालिनी से मिलना चाहते थे, लेकिन एएसपी उन्हें हेमा मालिनी से मिलने पर रोक रहे थे। इस पर MLC सुरेंद्र चौधरी की एएसपी से नोकझोंक भी हुई। एएसपी के रोकने पर MLC वो बोलते हुए नजर आए, जिससे पता चल जाता है कि बीजेपी के नेता महिलाओं की कितनी इज्जत करते हैं। बीजेपी के MLC बोले कि हीरोइन ही तो हैं, मिलने में क्या दिक्कत है।
अरे हीरोइनें तो है, क्या है यार? सांसद हमारी क्या दिक्कत है? क्या है? क्या क्या?
क्या विचार है, क्या संस्कृति है बीजेपी की? महिला को महिला नहीं बल्कि हीरोइन, डांसर, घरेलू नौकर के नजरिए से देखते हैं। एएसपी और बीजेपी के इस MLC के बीच कहा सुनी और नोकझोंक का वीडियो जमकर वायरल हो रहा है। जिस प्रोग्राम में हेमा मालिनी इलाहाबाद पहुंची थी, वहां पीएम मोदी लाखों महिलाओं के सम्मान के लिए पहुंचे थे। विडंबना देखिए कि खुद उन्हीं की पार्टी के MLC उन्हीं की सांसद से मिलने के लिए कैसी हरकतें कर रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने प्रयागराज में मंगलवार को महिलाओं के लिए कल्याणकारी योजनाओं का शुभारंभ किया। इस दौरान मथुरा सांसद हेमा मालिनी भी मौजूद रहीं। इस दौरान यूपी विधान परिषद के सदस्य सुरेंद्र चौधरी उनसे मिलने हॉल की ओर जाने लगे, मगर सुरक्षा के मद्देनजर MLC चौधरी को मौके पर तैनात पुलिस अधिकारी ने रोक दिया और फिर हंगामा हो गया और उसके बाद हेमा मालिनी रो पड़ी। ये वीडियो आपको कैसा लगा? अच्छा लगा तो शेयर करें, लाइक करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, शुक्रिया।